bhushan kumar की वाइफ divya khosla और sonu nigam के बीच सोशल मीडिया पर शब्दों की वॉर चल रही है। sonu nigam के लगाए t-series पर एलिगेशंस के बाद दिव्या ने भी सोनू पर वीडियो बनाते हुए पलटवार किया है। दिव्या ने कई सारे एग्जाम्पल्स देते हुए सोनू पर हमला करने की कोशिश की है। उन्होंने वीडियो में दावा किया है कि t-series कई नए कलाकारों को ब्रेक देता है, जबकि sonu nigam कभी ऐसा नहीं करते। उन्होंने sonu nigam पर यह भी आरोप लगाया है कि वो गुलशन कुमार के निधन के बाद t-series के साथ खड़े नहीं थे, जब bhushan kumar सिर्फ अट्ठारह साल के थे। दिव्या ने यह भी आरोप लगाया है कि sonu nigam का अबू सलीम के साथ संबंध था, जिसके कारण भूषण ने मदद के लिए उनसे संपर्क किया। हालांकि दिव्या के दावे सोशल मीडिया यूजर्स के गले नहीं उतर रहे हैं। उन्होंने गायक का समर्थन करना जरूरी समझा। divya khosla kumar को निशाना बनाने वाले मीम्स और ट्रोल्स की ट्विटर पर बाढ़ आ गई है, क्योंकि hashtag Divya Khosla Kumar trend करता है। एक ट्विटर यूजर ने लिखा, मुझे लगा कि सोनम कपूर और सोनाक्षी सिन्हा अब तक की सबसे खराब अभिनेत्रियां हैं, लेकिन ये महिला divya khosla kumar न केवल चेरी लेती है बल्कि पूरा केक हड़प लेती है। दिव्या ने अपने वीडियो में सोनू के खिलाफ बोलने के लिए उन्नीस सौ अट्ठानबे से bhushan kumar के यहाँ काम कर रहे कुक शेरू को भी उतार दिया, जिसके बाद एक यूजर ने मजाक उड़ाते हुए कहा, साल का सर्वश्रेष्ठ सह कलाकार hashtag Sheru the cook. Users ने इस बात पर भी नाराजगी जताई है कि कैसे लेबल्स के पुराने गाने रिक्रिएट किए जाते हैं, जिसमें फाल्गुनी पाठक का गाना याद पिया के आने लगी भी शामिल है, जिसके वीडियो में दिव्या ने काम किया है। जहां divya khosla ने इंस्टाग्राम पर अपने वीडियोस के कमेंट सेक्शन को ब्लॉक कर दिया है, वहीं sonu nigam ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर लोगों को कमेंट करने के लिए आमंत्रित करते हुए दिव्या का वीडियो रिपोस्ट किया है। सोनू ने तंज कसते हुए कहा, मुझे लगता है कि वो अपने कमेंट सेक्शन को ओपन करना भूल गई हैं, चलो उनकी मदद करते हैं। इस पूरे मामले में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।